हाय फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आया हूँ। आज की वीडियो में हम जानेंगे सुकन्या समृद्धि योजना के बारे में। आपके घर में एक नन्ही बिटिया ने जन्म लिया है, क्या आप बेटी के भविष्य के लिए जैसे पढ़ाई, उच्च शिक्षा एवं शादी आदि के लिए चिंतित हैं? केंद्र सरकार द्वारा सुकन्या समृद्धि योजना इसी उद्देश्य से बनाया गया है। ये स्कीम केवल बेटियों के लिए ही बनाई गई है। सुकन्या समृद्धि योजना केंद्र सरकार की बालिकाओं के लिए एक छोटी सी बचत योजना है जो बेटियों के भविष्य में होने वाले खर्च की पूर्ति करेगा। दोस्तों, इस योजना की शुरुआत 2015 में हुई थी। सरकार द्वारा इस योजना की बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के अंतर्गत शुरुआत की गई। सुकन्या समृद्धि योजना के अंतर्गत 10 वर्ष से कम आयु की बालिकाओं के नाम से माता-पिता या उनके लीगल अभिभावक द्वारा ये खाता खुलवाया जा सकता है, जो दो सौ पचास रुपये से शुरू होकर एक लाख पचास हज़ार रुपये हो सकता है। इसका उद्देश्य भविष्य में बच्ची के पढ़ाई व शादी, शिक्षा आदि में होने वाले खर्च की पूर्ति के लिए बचत एकत्रित करना है। इस अकाउंट को बैंकों और पोस्ट ऑफिस में खोला जा सकता है और अकाउंट को 21 वर्ष तक या 18 वर्ष की आयु के बाद उसकी शादी होने तक चलाया जा सकता है। सुकन्या समृद्धि योजना के लिए ब्याज दरें। सुकन्या समृद्धि योजना के लिए ब्याज दरें जनवरी से मार्च चौथी तिमाही वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए 7.6% प्रतिवर्ष निर्धारित की गई है। सुकन्या समृद्धि योजना के लिए योग्यता। अकाउंट खोलने के समय बालिका की आयु 10 वर्ष से कम होनी चाहिए। एक बालिका के लिए एक से अधिक सुकन्या समृद्धि अकाउंट नहीं खोले जा सकते हैं। एक परिवार को केवल दो सुकन्या समृद्धि अकाउंट खोलने की अनुमति है, यानी हर बालिका के लिए एक अकाउंट। यदि जुड़वा या तीन लड़कियों के जन्म से पहले एक लड़की का जन्म होता है या अगर पहले एक साथ तीन बच्चे पैदा होते हैं तो तीसरा खाता खोला जा सकता है। यदि जुड़वा या तीन लड़कियों के जन्म के बाद एक लड़के का जन्म होता है तो तीसरा खाता नहीं खोला जा सकता है। सुकन्या समृद्धि योजना में निवेश के लाभ। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के हिस्से के रूप में शुरू की गई सुकन्या योजना के लाभ इस प्रकार है। अधिक ब्याज दर। पीपीएफ जैसे अन्य सरकार समर्थित कर बचत योजनाओं की तुलना में एसएसवाई बेहतर ब्याज दर वाली योजना है। इस योजना में अभी यानी वित्तीय वर्ष 2022-23 की पहली तिमाही के मुताबिक 7.6% की दर से ब्याज दिया जा रहा है। गारंटेड रिटर्न। चूँकि सुकन्या समृद्धि योजना सरकार समर्थित योजना है, इसलिए गारंटेड रिटर्न प्रदान करती है। सुकन्या समृद्धि योजना की धारा 80C के तहत सालाना 5 लाख रुपए तक टैक्स की छूट मिलती है। कोई भी व्यक्ति एक वर्ष में न्यूनतम दो सौ पचास रुपये और अधिकतम एक लाख पचास हज़ार रुपये प्रतिवर्ष का डिपॉजिट कर सकता है। ये सुनिश्चित करता है कि आपकी आर्थिक स्थिति चाहे जैसी हो, आप उसी के मुताबिक योजना में निवेश कर सकते हैं। कंपाउंडिंग का लाभ। सुकन्या समृद्धि योजना एक लंबी अवधि की निवेश योजना है, क्योंकि ये वार्षिक कंपाउंडिंग चक्रवृद्धि ब्याज का लाभ प्रदान करती है। इसलिए अगर आप कम निवेश भी करते हैं तो आपको लंबी अवधि में शानदार रिटर्न मिलेगा। कोई भी व्यक्ति एक वर्ष में न्यूनतम दो सौ पचास रुपये और अधिकतम एक लाख पचास हज़ार रुपये प्रतिवर्ष का डिपॉजिट कर सकता है। आपको अकाउंट खोलने की तारीख से पंद्रह साल तक हर साल कम से कम न्यूनतम राशि अकाउंट में जमा करनी होगी। इसके बाद अकाउंट में मैच्योरिटी तक ब्याज मिलता रहेगा। सुकन्या समृद्धि योजना की अवधि बालिका के 21 वर्ष के होने या 18 वर्ष की आयु के बाद उसकी शादी होने तक होती है। हालांकि ये निवेश आपको अकाउंट खोलने की तारीख से 15 साल तक ही करना होता है। उसके बाद मैच्योरिटी तक ब्याज मिलता रहेगा, भले ही इसमें कोई डिपॉजिट नहीं किया गया हो। यदि सुकन्या समृद्धि योजना खाता धारक दो सौ पचास रुपये की न्यूनतम राशि जमा नहीं कर पाता है तो उसके अकाउंट को डिफ़ॉल्ट अकाउंट कहा जाएगा, लेकिन इस डिफ़ॉल्ट अकाउंट पर भी मैच्योरिटी की तारीख तक लागू ब्याज मिलता रहेगा। लड़की की उम्र 18 वर्ष से अधिक होने पर या उसके दसवीं पास करने के बाद आगे की पढ़ाई के लिए अकाउंट से 50% तक पैसा निकाला जा सकता है। पैसा एक साथ या फिर किस्तों में मिल सकता है। एक साल में एक ही बार और अधिकतम पाँच साल तक किस्त में पैसा ले सकते हैं। आप ये अकाउंट पोस्ट ऑफिस या किसी भी बैंक में खुलवा सकते हैं। इसकी बहुत ही शॉर्ट प्रक्रिया है। बैंक या पोस्ट ऑफिस में आपको वहाँ पे इसका फॉर्म मिल जाएगा। फॉर्म भरने के साथ साथ आपको अपना पैन कार्ड और आधार कार्ड, अगर बच्ची का आधार कार्ड है वह नहीं तो आपके आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी साथ में लगा सकते हो और जो मिनिमम राशि बनती है वह साथ के साथ जमा करा दो। तो दोस्तों, इस तरह आप भी अपनी बेटी का सुकन्या समृद्धि योजना अकाउंट खोल सकते हो। तो मेरा आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।